बच्चों profit and loss appropriation account के बारे में जान लीजिए कि ये क्या होता है और इसके अंदर क्या क्या चीज़ें शो की जाती हैं, ये क्यों बनाया जाता है, ठीक है बच्चों। तो ये जो profit and loss appropriation account है, इसे extension of profit and loss account माना जाता है, यानी इसको प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट बनाने के बाद बनाया जाता है। और इसलिए बनाया जाता है ताकि जो भी नेट प्रॉफिट आपका पी एंड एल अकाउंट यानी प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट से निकल कर आया है, उस प्रॉफिट को पार्टनर्स में बांटा जा सके, डिस्ट्रीब्यूट किया जा सके, ठीक है। लेकिन सिर्फ उस प्रॉफिट को डायरेक्टली पार्टनर में नहीं बांटा जाता, उसमें से पहले अप्रोप्रिएशंस किए जाते हैं, यानी ऐसी चीज़ें हटाई जाती हैं जो पार्टनर्स को दी जानी है, और वो भी तभी जा-, दी जानी है जब फर्म को प्रॉफिट हुआ होगा, ठीक है, लॉस होने पे दी ही नहीं जाएंगी। तो उनमें से, अ, नेट प्रॉफिट में से पहले सारी अप्रोप्रिएशंस को हटाया जाता है और जो प्रॉफिट बचता है उसको पार्टनर्स में बांटा जाता है। जो रेसिडुअल प्रॉफिट होता है या डिविजिबल प्रॉफिट होता है उसे पार्टनर्स में बांटा जाता है, ठीक है बच्चों। तो अप्रोप्रिएशन नॉर्मली किन किन चीज़ों की करनी होती है? इंटरेस्ट ऑन कैपिटल की, पार्टनर सैलरी की, पार्टनर्स कमीशन की, और, और अगर कोई रिजर्व बनाया तो उसकी। तो ये होता है बेसिकली आपका profit and loss appropriation account, extension of profit and loss account, and it is prepared to show how the profit is distributed among the partners after making appropriation for all these. ठीक है बच्चों, अब इसमें क्रेडिट साइड में क्या आता है, डेबिट साइड में क्या आता है, आइए वो देख लेते हैं। तो ये अकाउंट जो क्रेडिट किया जाता है वो एक तो नेट प्रॉफिट से क्रेडिट किया जाएगा, इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग से क्रेडिट किया जाएगा और डिविजिबल लॉस से अगर कोई लॉस हुआ है तो। ठीक है बच्चों, तीन चीज़ें पी एंड एल अप्रोप्रिएशन अकाउंट की क्रेडिट साइड में आ सकती है। मोस्ट कॉमनली तो ये दोनों चीज़ें आती हैं, लेकिन अगर क्वेश्चन में डिविजिबल लॉस है, ठीक है, यानी पार्टनर्स को जो है अगर लॉस बांटना पड़ रहा है तो वो क्रेडिट साइड में आ सकता है। ठीक है बच्चों, उस केस में फर्म को नेट प्रॉफिट नहीं हुआ होगा, नेट लॉस हुआ होगा, दैट्स वाई। तो समझ जाइएगा कि अगर डिविजिबल लॉस आ रहा है तो नेट प्रॉफिट नहीं आया होगा। क्लियर? बट मैक्सिमम ये तीन चीज़ें आ सकती हैं, net profit, interest on drawing and divisible loss. Divisible loss मतलब जो फाइनली पार्टनर में डिस्ट्रीब्यूट किया गया वो loss, and it's a rare thing. Debit side में क्या क्या चीज़ें आती हैं? नेट लॉस। अब अंडरस्टूड है नेट प्रॉफिट क्रेडिट साइड आएगा तो नेट लॉस डेबिट साइड आएगा, और एक ही क्वेश्चन में दोनों चीज़ें तो हो नहीं सकती, ये भी आप समझ रहे हैं, या तो नेट प्रॉफिट होगा या नेट लॉस होगा, तो इतनी बात तो समझ जाइएगा बच्चों। Interest on capital, uh, debit side में आ सकता है, पार्टनर सैलरी डेबिट में आ, आ सकती है, पार्टनर का कमीशन डेबिट साइड में आ सकता है, जो रिजर्व, uh, बनाया जाता है आउट ऑफ प्रॉफिट वो भी डेबिट साइड में आ जाएगा, और जो बैलेंसिंग अगर होता है वो डिविजिबल प्रॉफिट। जिस तरह से नेट प्रॉफिट और नेट लॉस में से कोई एक चीज़ आ सकती है, उसी तरह से डिविजिबल प्रॉफिट या डिविजिबल लॉस में से कोई एक ही चीज़ आ सकती है, दोनों नहीं आ सकते हैं। ठीक है बच्चों, तो ये सब चीज़ें हैं जो profit and loss appropriation account की क्रेडिट साइड में शो की जाती हैं। क्लियर बच्चों?